बात करेंगे हरियाणा की। कल ही नतीजे आए हैं। पूरा देश कह रहा था, सोशल मीडिया में हर कोई चीख चीख कर कह रहा था कि हरियाणा में कांग्रेस की सरकार बनेगी, लेकिन इससे उलट हुआ क्या? भारतीय जनता पार्टी ने सरकार बना ली और अब India Alliance में ही टूट पड़ गई है और कहा जा रहा है कि कांग्रेस को हरियाणा जीत को लेकर बहुत ज्यादा अति आत्मविश्वास था, जिसकी वजह से इस तरह से नतीजे आए हैं। इस पूरे मामले पर राजनीति भी तेज हो गई है। क्या कह रहे हैं सहयोगी दल और किस तरह से राजनीति गर्मा गई है, ये जानने और समझने के लिए आपको हमारी ये रिपोर्ट देखना चाहिए।
मोदी जी विकास करो। सबने सुना है जहां दूध दही का खाना, वैसा है अपना हरियाणा। मोदी जी विकास करो। हरियाणा में तीसरी बार लगातार कमल खिला है। गीता की धरती पर सत्य की जीत हुई है। हरियाणा की जीत हमारी है। भारत माता की। जम्मू कश्मीर में दशकों के इंतजार के बाद आखिरकार शांतिपूर्वक चुनाव हुए। वोट प्रतिशत के हिसाब से देखें तो जम्मू कश्मीर में जितनी भी पार्टियां चुनाव लड़ रही थी उसमें वोट शेयर के हिसाब से भाजपा सबसे बड़ी पार्टी बनकर के उभरी है। मोदी जी को जय श्री राम।
मोदी जी की ये लोकप्रियता का परिणाम है। मोदी जी को देश के लोग प्यार करते हैं, मोदी जी को देश के लोग स्नेह करते हैं और उसका परिणाम है भारतीय जनता पार्टी हरियाणा के अंदर तीसरी बार प्रचंड बहुमत से वो आई है।
मैंने पहले दिन से कहा कि जब सारे डिमोरलाइज्ड भी हुए हुए थे, सारे आंकड़े हमारे खिलाफ थे, तब भी मैंने कहा कि आएगी तो बीजेपी।
हरियाणा में बीजेपी को ऐतिहासिक विजय मिली है। एक तरफ बीजेपी के नेता देश भर में जश्न मना रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस को मिली हार के बाद उसके सहयोगी दल कांग्रेस को नसीहत देने में लगे हैं। शिवसेना उद्धव गुट ने भी कह दिया है कि कांग्रेस को ओवर कॉन्फिडेंस हो गया, अपने दम पर जीत लेंगे। उधर आम आदमी पार्टी को भी कांग्रेस को घेरने का मौका मिल गया है। कांग्रेस को मिली हार पर कांग्रेस के नेता भी ओवर कॉन्फिडेंस एक बड़ी वजह बता रहे हैं।
Yeah, I think uh, we have a overconfidence on the uh, election procedures and election we are going to be, uh, come back. Uh, that is the major uh, disadvantage I think uh, we are facing.
मुख्यमंत्री तो कांग्रेस का बनना था, सरकार कांग्रेस की बननी थी। हम लोग कह रहे थे गठबंधन कर लो, गठबंधन कर लो, गठबंधन कर लो, गठबंधन नहीं किया। अब इसके बारे में कांग्रेस पार्टी से पूछिए उन्होंने क्यों नहीं किया। अब उनके बहुत सारे बयान उनके नेताओं के सोशल मीडिया पे वायरल हो रहे हैं, हमको कुछ समझते ही नहीं थे, तो अब आप उनसे पूछिए बारे में।
हरियाणा में इंडिया गठबंधन नहीं बन पाया क्योंकि वहां कांग्रेस को लगता था कि बस हम अपने ताकत पर, अपने बलबूते पर जीतेंगे तो सत्ता में और कोई भागीदार नहीं चाहिए। तो हमारे जो मित्र है हुड्डा जी या कांग्रेस के नेता है, उनको लगा कि हम ही जीतेंगे।
देखिए, वहां पर जो अपोजिशन पार्टीज थे उनको ये एनालाइज करना पड़ेगा क्यों ऐसा हुआ, क्योंकि भाजपा का खिलाफ जनता का मूड था, तो वहां पे जिसका रिस्पॉन्सिबिलिटी था, मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी था भाजपा को हराना, तो ये उसको एनालिसिस करना चाहिए।
इतना ही नहीं, कांग्रेस की हार के बाद यूपी में अखिलेश यादव ने भी कांग्रेस को अपने तेवर दिखा दिए हैं। समाजवादी पार्टी ने यूपी विधानसभा उपचुनाव के लिए अपने दस में से छह उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर दी है। इनमें से दो सीट पर कांग्रेस अपने लिए टिकट चाहती है, लेकिन समाजवादी पार्टी ने लिस्ट जारी कर कांग्रेस को दरकिनार कर दिया है। उधर कांग्रेस पार्टी अपनी हार के लिए अभी भी ई वी एम को ही जिम्मेदार ठहरा रही है। अब तो रॉबर्ट वाड्रा की भी एंट्री हो चुकी है।
शिकायतें मिली हैं हमारे को कि भाई बैटरी की कहीं निन्यानवे परसेंट बैटरी थी, कहीं सत्तर परसेंट थी, इस सब की शिकायतें उम्मीदवारों ने दी हैं।
पोस्टल बैलेट है उसमें कांग्रेस आगे है और जहां ई वी एम है वहां भाजपा आगे।
कोई ये नहीं मान सकता कि हरियाणा में इस तरह का अप्रत्याशित नतीजा आएगा। हम सब अचंभित हैं। ये अगर एक लाइन में इसको कहा जाए तो ये तंत्र की जीत है और लोकतंत्र की हार है।
बड़े गंभीर मुद्दे हैं ई वी एम को लेकर। जिन जिन सीटों में हमारी हारने की कोई गुंजाइश नहीं थी वहां हम हारे हैं।
लोगों ने खुद बोला है कि कुछ मशीनों में, ई वी एम मशीनों में निन्यानवे परसेंट तक बैटरी अभी मौजूद थी और उसमें ज़रूर कुछ नुकसान हुआ कांग्रेस का, और जिसमें पैंसठ परसेंट बैटरी लाइफ थी, मैंने देखा वहाँ कांग्रेस जीती है।
चुनाव हुए हैं, यहाँ तुम्हारे अगेंस्ट हो वहाँ ई वी एम खराब है, जहाँ तुम्हारे हक में हो वहाँ ई वी एम ठीक है। तुम्हारा तो करेक्टर हो गया। ये छोटे छोटे बच्चे, स्कूल के बच्चे भी जानते हैं कांग्रेस के करेक्टर को।
इधर कांग्रेस को मिली हार के बाद प्रधानमंत्री मोदी लगातार कांग्रेस की नीतियों पर सवाल उठा रहे हैं। हार के लिए कांग्रेस की बांटने वाली राजनीति को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं।
कांग्रेस का पूरा इकोसिस्टम, अर्बन नक्सल का पूरा गिरोह,
जनता को गुमराह करने में जुटा था, लेकिन कांग्रेस की सारी साजिशें ध्वस्त हो गई। दलितों को एहसास हो गया कि कांग्रेस उनका आरक्षण छीनकर अपने वोट बैंक को बांटना चाहती है।
मोदी जी को जय श्री राम।